ठीक है दोस्तों, तो आइए जानते हैं तीन ताल के बारे में। सबसे बात पहले करेंगे तीन ताल। तीन ताल मात्रा कितना होता है इसमें, तो ये होता है सोलह मात्रा की ताल दोस्तों। बोल क्या होते हैं देखिए, तो होता है धा धिन धिन धा, फिर धा धिन धिन धा, फिर धा तीन तीन ता, फिर ता धिन धिन धा। ठीक है, ये दोस्तों देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, ये देखिए सोलह बोल हो गए, सोलह ठेके हो गए दोस्तों। तो ये आपकी सोलह मात्रा की ताल हो गई दोस्तों। ठीक है, और इसमें चार विभाग होते हैं, एक दो तीन और ये चार। देखिए एक दो तीन चार, तो इसमें विभाग कितने हो गए आपके, चार। ठीक है दोस्तों, तो ये जो भाग में बटा होता है उसको विभाग कहते हैं। जो ये एक दो तीन सोलह तक लिखा गया है, यानी कि सोलह मात्रा का ताल होता है, यानी कि बोल धा धिन धिन धा, धा धिन धिन धा, धा तीन तीन ता, ता धिन धिन धा। ठीक है दोस्तों, एक और बोल होता है दोस्तों, उसको कहते हैं ना धिन धी ना, ना धी धी ना, ना ती ती ना, ना धी धी ना। ठीक है दोस्तों, ना धिन धिन धा, ना धिन धिन धा, ना तीन तीन ता, ना तीन तीन ता, ना धी धी ना, ना धी धी ना, ना ती ती ना, ना धी धी ना। ठीक है दोस्तों, तो ये भी आपके चार भाग में बट जाएंगे। ठीक है, अब देखिए इसमें क्या होता है दोस्तों। अब देख लीजिए ये दो ठेका के बोल हो गए, सोलह मात्रा हो गए, समझ गए दोस्तों, विभाग चार हो गए, समझ गए दोस्तों। अब क्या होता है इसमें, सम और ताली और खाली। ठीक है दोस्तों, तो पहले पे सम, ये पहला सम यानी कि पहला ताली, पहली ताली को ही हम सम कहते हैं, ऐसे दिखाते हैं गुणा के चिन्ह जैसे। ठीक है, तो पहले पे ताली है, फिर दूसरे ये पांचवें ठेके पे ताली है, उसके बाद ये नौवें पे खाली है दोस्तों, और फिर तेरह पे तीसरी ताली है दोस्तों। तो एक पाँच और तेरह पे ताली और नौ पे खाली, ऐसा बोलते हैं ठेका में। विभाग कितने हो गए, चार, एक दो तीन चार। ठीक है, मात्रा कितने हो गए, सोलह। ठीक दोस्तों, तो सम जहाँ से हम रिदम बजाना चालू करते हैं दोस्तों। खाली का मतलब जहाँ बजाते नहीं हैं, ठेका बोल बजाते नहीं हैं, तबले पे खाली दिखाते हैं दोस्तों। तो ये आपका हो गया तीन ताल दोस्तों, ठीक है। ये छोटा ख्याल में ज़्यादा प्रयोग किया जाता है दोस्तों। अब चल ताल कौन सा है दोस्तों, एक है दादरा और दूसरा है कहारवा ताल दोस्तों। तो पहले बात कर लेते हैं दादरा ताल का, दादरा ताल, ठीक है। तो दादरा ताल का ठेका देख लीजिए दोस्तों। तो ये होता है धा धी ना, धा तू ना, ठीक है। धा धी ना धा तू ना, एक दो तीन चार पाँच छः, कितने मात्रा का ताल हो गया दोस्तों? तो मात्रा हो गया आपका छः। अब देखिए इसमें दो ही विभाग होता है, तो विभाग हो गया आपका दो, ठीक है। विभाग कितने हो गए? दो, और मात्रा कितने हो गए? छः। तो ये तो क्लियर हो गया। अब सम और खाली देखते हैं, तो सम और ताली और खाली पे क्या होगा? तो पहले पे ताली और फिर चौथे पे खाली हो जाएगा दोस्तों। इस तरह से दो विभाग, छह मात्राएं, पहले पे सम या ताली, पहली ताली, और चौथे पे खाली है दोस्तों। ऐसे खाली को ऐसे दिखाते हैं, ताली और सम को ऐसे दिखाते हैं पहली ताली को, ठीक है। तो धा धीना धातुना बहुत सारे गजल या गीत या भजन में बजाए जाते हैं दोस्तों। ये दादरा ताल ताल प्रधान है। ये कोई भी गीत में अगर बज जाए दादरा ताल तो उसकी खूबसूरती बढ़ा देता है दोस्तों। तो ये गीत को अपने ताल से ही हिट कर देता है दोस्तों, ठीक है। अब सबसे ज़्यादा बजने वाला ताल आपका कहारवा ताल दोस्तों, कहारवा ताल, ठीक है दोस्तों। ये धागे नती नकदीन जितना भी कोई सीखता है शुरू में यही ताल बजता है, बजाते हैं, सीखते हैं, गाते हैं, या बहुत सारे गाने इसी में बजे हैं दोस्तों। ये वेरी इंपॉर्टेंट ताल है दोस्तों, इसको देखिए। तो कहारवे ताल का ठेका हो जाता है धागे नती नक धीन, ठीक है। तो एक दो तीन चार, ठीक है। विभाग कितने हो गए? दो। यहाँ आपके ताली, ठीक है, और यहाँ आपके हो जाएंगे खाली, ठीक है दोस्तों। तो अब देखिए कितना हो गया मात्रा चार, विभाग दो, ठीक है। एक पे ताली और तीन पे खाली दोस्तों। धागे नती नक धीन, ठीक है। लेकिन कुछ विद्वानों का मानना है कि दादरा ताल, कहारवा ताल, सॉरी कहारवा ताल आठ मात्रे का ताल है, तो वो इसको ही तोड़ दिए हैं, धागे नौ ती नौ क धी, न, अ, ठीक है, ऐसे। तो ये कितने मात्रा, अब इसमें विभाग बनाते हैं तो इसको अब दो दो मात्रा का चार विभाग बना देते हैं दोस्तों, ऐसे, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे ताली हो जाता है, पहली ताली या सम, दूसरी ताली, और यहाँ पे न पे खाली, और यहाँ पे तीसरी ताली। देख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है दोस्तों। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजन है, तो इसको कंफ्यूजन में मत रखिएगा आप। देख लीजिए फिर से, कहारवा ताल सबसे ज़्यादा सुगम संगीत में, लोकगीत में, या आपके जो गम के गीत हैं, गज़ल है, भजन है, तो उसमें ज़्यादा कहारवा और दादरा ताल का प्रयोग होता है दोस्तों, ठीक है। तो कुछ विद्वानों का कहना है कि कहारवा ताल चार मात्रे का ताल होता है, धागे नती नकधीन एक साथ जोड़कर बजाते हैं या एक साथ बोलते हैं। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि ये आठ मात्रे का ताल है दोस्तों, अलग अलग कर देते हैं उसी को, धागे न ती न क धी न, ठीक है, धी न अ, आ? तो इस तरह से अगर आठ मात्रे का ताल लिखना हो तो इस तरह से लिखेंगे, विभाग और ताली खाली, ठीक है। ये आपका विभाग हो जाएगा चार और मात्रा हो जाएगी आठ दोस्तों, ये देख लीजिए। तो ये आपका कहारवा ताल है दोस्तों। तो ये दो ताल जो है प्रसिद्ध ताल है, दादरा और कहारवा, और एक तीन ताल है दोस्तों। तो इस तरह से आपके टॉप टेन शास्त्रीय और सुगम संगीत, भजन गीत, ठुमरी और ध्रुपद के ठेके रहे दोस्तों। तो उम्मीद है आप सभी को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया हो दो, दोस्तों। उम्मीद है आप सभी को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया है दोस्तों। आपकी ये दादरा ताल, कहारवा ताल, झप ताल, रूपक ताल, एक ताल, तीन ताल, चार ताल, दीपचंदी, तीव्रा, जत ताल, इन दस तालों के बारे में अगर आप जान जाते हैं, बजा लेते हैं, बोल समझ लेते हैं दोस्तों, तो आप समझिए कि आप बहुत अच्छे वादक बन सकते हैं और ताल के बारे में आपको बहुत अच्छी जानकारी हो जाएगी दोस्तों। इसका दो गुण चौगुन भी होता है दोस्तों, अगले वीडियो में बताऊंगा कैसे बनता है दो गुण, तीन गुण, चौगुन की लयकारी, आड़ की कुआड़ की लयकारी दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। अगर अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों।